नमस्कार। मन की सच्ची लगन हमेशा मंजिल तक पहुंचाती है, जैसे बहते बहते दरिया सागर में मिल जाती है। ऐसा ही सागर उमड़ता है झीलों, तालाबों, शैल शिखरों की नगरी भोपाल में हर वर्ष नवंबर में, जिसे नाम मिला है Vishwarang. रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय द्वारा परिकल्पित साहित्य और कलाओं का अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव Vishwarang 2019 से सिलसिला शुरू हुआ, जो अपने सोपान तय करता हुआ 2022 के मुहाने पर है। और Vishwarang के स्वप्न दृष्टा के रूप में हमारे बीच आज बातचीत के लिए मौजूद हैं Vishwarang के महानिदेशक और रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय के कुलाधिपति, हिंदी के लब्ध प्रतिष्ठित साहित्यकार, संस्कृतिकर्मी, विज्ञानकर्मी और शिक्षाविद श्री Santosh Choubey. Santosh Choubey जी, आपका हार्दिक स्वागत है।
नमस्कार।
सर, बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं कि Vishwarang मुहाने पर है और बस चंद दिन करवट लेंगे और फिर भोपाल में एक वसंत सराबोर होगा और सारी दुनिया को अपने आगोश में समेटेगा।
जी, धन्यवाद।
आ, 2019 से कारवां शुरू हुआ और 2022 पर सर, इस बार क्या नया है और क्या परिकल्पना, विस्तार और संयोजन के स्तर पर आपने सोचा है?
धन्यवाद विनय जी। अ, 2019 की आपने बात की, जब वो शुरू हुआ था तो उस समय की अवधारणा भाषा पर केंद्रित अवधारणा थी।
जी। जी।
आ, हम ये मानते हैं और पहले भी मानते थे कि हिंदी के सामने इस समय ऐसी वैश्विक संभावनाएं खुली हुई हैं जिसका तकनीक ने भी संभव बनाया है, साहित्य और कला संस्कृति और अन्य विषयों के साहित्य ने संभव बनाया है कि वो वैश्विक हो सकती है।
जी। जी।
और प्रवासी भारतीय इतना अच्छा काम कर रहे थे तो उनको भी शामिल करने की बात उस समय मन में थी। दो अवधारणाएं उसको नियंत्रित करती थी। एक तो ये कि हमें हिंदी की बात करते समय अन्य भारतीय भाषाओं के प्रति सम्मान का दृष्टिकोण रखना चाहिए और उनके प्रति उतना ही प्रेम भरा भाव रखना चाहिए जितना हिंदी के प्रति है।
जी।
और दूसरा, साथ में अपनी बोलियों को भी शामिल करना चाहिए, क्योंकि वही है जो भाषा को रस प्रदान करती है।
जी। जी जी जी।
19 से 22 के बीच में एक बहुत बड़ी घटना हुई है जिसको आप भी जानते हैं, हम सब जानते हैं, और वो एक वैश्विक महामारी का हमारे यहाँ पूरे विश्व में फैलना था। तो उसने विकास के सवालों पर भी प्रश्न खड़ा किया है।
जी।
तो 19 और 22 के बीच में अगर आप मूल आ, सवाल पूछना चाहेंगे क्या बदलाव आया है, तो मुझे लगता है कि पूरी मानवता की दृष्टि में एक बदलाव आया है, वो ये है कि हमें कभी न कभी अपने विकास की दिशा बदलनी पड़ेगी और प्रकृति के साथ समन्वय करना पड़ेगा।
जी। निश्चित रूप से।
प्रकृति को डोमिनेट करने के बदले, उसके साथ छेड़छाड़ करने के बदले एक समन्वित दृष्टिकोण से विकास के बारे में सोचना पड़ेगा।
जी जी।
अब इसके साथ अगर हम यहाँ पहुँचते हैं तो फिर पूरा संस्कृति का सवाल भी आता है, एक वैश्विक सद्भाव का सवाल भी आता है और प्रेम का सवाल भी आता है।
जी जी। सर, इन सवालों पर आते हैं, लेकिन एक प्रश्न तो बहुत ही सहज मन में उठता है और लोगों के मन में भी उठता होगा कि एक निजी शैक्षणिक संस्थान को, एक विश्वविद्यालय को इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी?
जी।
पहली बात तो ये कि कोई और कोई ये काम कर नहीं रहा है तो एक शैक्षणिक संस्थान को ये काम करने के लिए आगे आना पड़ा है।
जी। जी।
पर दूसरी बात ये भी है कि हमारा जो संस्थान है रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय, वो रविन्द्रनाथ टैगोर की दृष्टि से अनुप्राणित होता है।
जी।
और टैगोर की दृष्टि में पूरा विश्व एक तरह से खुला खुला हुआ, खुली बाउंड्रीज़ की वो बात करते थे, खुली सीमाओं की बात करते थे। कला और साहित्य की दुनिया उनके यहाँ बहुत ही समृद्ध दुनिया थी। वो बच्चों के लिए भी लिखते थे, महिलाओं के प्रति गहरी संवेदना उनके मन में थी। और मज़े की बात यह है कि वो वोकेशनल कौशल विकास से शुरू करने वाले व्यक्ति जो कविता में इतना आगे बढ़ा। तो ये एक समग्र दृष्टिकोण जो टैगोर हमें देते हैं वो हमें अनुप्राणित करता है और इस बात को प्रेरित करता है कि हम Vishwarang जैसा एक festival करें जिसमें टैगोर की दृष्टि हो, मानवीय संवेदना हो, जिसमें भाषाएं हों, पूरे विश्व उसमें समाहित हो।
जी जी। हम्म हम्म।
ये
जी जी जी। तो टैगोर की दृष्टि तो उसके बीच में है ही, आ, लेकिन चूंकि इस बार का जो Vishwarang है वो प्रेम और करुणा आ, पर केंद्रित है, तो टैगोर का जो आ, की जो कला है, उनका जो सृजन है, उनका साहित्य है, उसमें कहीं न कहीं प्रेम और प्रकृति और करुणा का हमें समाहार मिलता ही है।
हाँ। हाँ। जी। जी।
आपने Vishwarang में इन तमाम चीज़ों को किस तरह से विन्यस्त किया है?
आ, मैंने अभी कुछ पहले दुनिया कैसे बदली है उसके बारे में बात की थी। उसमें एक और बिंदु मेरे ख्याल में जोड़ना ठीक होगा कि एक बड़ा सवाल जो उठा है इस समय वो युद्ध को लेकर है, विस्थापन को लेकर है।
जी।
महामारी के कारण भी विस्थापन हुआ, युद्ध के कारण भी विस्थापन हो रहा है और पूरी दुनिया में बड़े पैमाने पर आपको विस्थापन देखने मिलता है। लोगों को जड़ों से उखाड़ने का जैसे संवेदना जैसा स्थितियां बन रही हैं।
जी जी।
उस दृष्टि से हमारा जो जवाब होना चाहिए या कला और साहित्य का जो जवाब होना चाहिए वो प्रेम और करुणा ही हो सकता है।
हम्म हम्म। जी।
तो इस बार के Vishwarang में हमने जो मूल बिंदु रखा है वो साहित्य और कलाओं में अवस्थित प्रेम और करुणा को रखा है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
कविता में हो, साहित्य में हो, पेंटिंग में हो, इन सब जगहों उस बिंदु से दुनिया को देखने का प्रयास है जो टैगोर का भी प्रयास था।
जी। जी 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 जी। जब हम प्रेम और करुणा की बात करते हैं और आपने जैसा कि कहा है कि ये एक वैश्विक चिंता है और इस विश्व में तमाम दुनिया के देशों में जहाँ भी है मानवता कहीं न कहीं इस तरह से आतंकित हमें नज़र आती है और संवेदनाओं की कमी भी आई है।
जी।
Vishwarang की बात करें तो एक पूरा वैश्विक पटल दिखाई देता है। तो सर, पहली बार जब 2019 में आपने ये सिलसिला शुरू किया तब ये दुनिया तक ये आवाज़ को पहुंचाना एक चुनौती तो आपके लिए थी, लेकिन आज इस 2022 के मुहाने पर आकर जब Vishwarang का चेहरा हम देखते हैं तो 30 से भी ज़्यादा देश इसके आगोश में सिमटे हुए नजर आते हैं।
जी। जी।
ये सब कुछ कैसे पॉसिबल हुआ?
जी, 2019 में हम लोग खुद संदेह से, आशंका से भरे हुए थे कि हम ऐसा मानते तो हैं पर दुनिया उसको किस तरह से देखती है।
जी।
सौभाग्य से आ, हमारे पास कुछ आंतरिक स्रोत भी ऐसे थे, कुछ कनेक्टिविटी भी थी और प्रवासी भारतीयों से एक संपर्क हमारा बना हुआ था, तो उनके माध्यम से हम उन देशों में पहुंच सके।
जी।
और रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय में पहले से ही लोगों का आना जाना बना हुआ है, तो एक मूल स्रोत था जिसने कि हमें राह प्रदान करी, रास्ता प्रदान किया।
जी।
और वो उस समय 11 देशों में हमारे संपर्क थे और उन संपर्कों के माध्यम से हमने ये संवेदना वहाँ तक पहुँचाई।
जी।
उसमें यूएसए शामिल था, यूएई शामिल था, यूके शामिल था, ये सारे देश थे। प्रकारांतर से ये कहना ठीक होगा कि इस समय भारतीय पूरी बड़ी संख्या में देश भर में फैले हुए हैं और वो आपके राजदूत भी हैं, तो उन्हें शामिल करने से ये काम बढ़ा है।
जी, जी। हाँ। जी।
एक अच्छी बात ये हुई कि जो 2020 में जब कोविड ने लोगों का घर से निकलना बंद कराया तो टेक्नोलॉजी को दोबारा देखा गया और टेक्नोलॉजिकली जो Vishwarang 2020 हुआ था वो लगभग डेढ़ करोड़ लोगों तक पहुंचा और उसमें तीस लोग, तीस देश शामिल हुए।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, वाह।
उससे राह बड़ी खुली है और अब लगभग 50 देशों में Vishwarang समितियां हैं, सब जगह समानांतर कार्यक्रम चल रहे हैं, इसी अवधारणा पे चल रहे हैं और उनमें से कई लोग भोपाल अपने भारत में आएंगे भी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। आ, सर, ये निश्चित रूप से एक बहुत ही सकारात्मक संदेश है ये। लेकिन यदि हम आज के उत्सवों को देखें तो पूरे भारत में इस तरह के उत्सवों की लगभग बाढ़ आई हुई है।
जी।
हमारे सामने इसके पहले भी बहुत सारे उत्सव हैं, जयपुर Literature festival भी है, रेख्ता है और इस तरह से तमाम। Vishwarang इन सबसे किस तरह से अलग है, अलग है?
जी, हम लोगों ने भी अध्ययन किया है बाकी जो सब होते हैं हमारे यहाँ, और असल में एक तरह से Vishwarang उसका एक प्रत्युत्तर भी था।
हम्म, हम्म, हम्म।
आ, सबसे पहले तो ये सारे festival, किसी का नाम नहीं लूँगा,
जी।
अंग्रेज़ी भाषी साहित्य से डोमिनेटेड festival रहे हैं और एक तरह का प्रकाशकों का भी उस पर बहुत ज़्यादा प्रभाव रहा है।
हम्म। जी। जी।
हम लोग सोचते थे कि जो हमारा लोक साहित्य है, हमारे ग्रास रूट लेवल कला संस्कृति के समूह हैं, हमारी लोक संवेदनाएं हैं, उनको भी इसमें शामिल होना चाहिए और विशेषकर हिंदी और भारतीय भाषाओं को इसमें शामिल होना चाहिए।
हम्म, हम्म। बहुत अच्छा।
तो पहला फ़र्क तो यही है कि अपने भारतीयता, भारतीय संस्कृति और भारतीय भाषाओं को जगह दी गई है।
शामिल। हम्म।
अंग्रेज़ी का पूरा सम्मान करते हुए ये जगह दी गई है, लेकिन उनको और भी स्पेस की ज़रूरत थी।
जी।
दूसरी बात ये थी कि जो कलाओं के बीच में आवाजाही है उस पर बहुत बात नहीं हो पाती थी, तो Vishwarang ये कलाओं के बीच में आवाजाही करता है और अन्य कलाओं को भी शामिल करता है और उससे जो एक अलग संवेदनात्मक धरातल बनता है वहाँ तक ले जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और तीसरी अंतिम बात यह है कि ये सब करते समय आप टेक्नोलॉजी को छोड़ नहीं सकते हैं।
जी।
तो टेक्नोलॉजी है, उद्यमिता है, सामाजिक उद्यमिता है, बच्चों के लिए दूसरे जो एवेन्यूज़ हैं, रोजगार है, इन सवालों को भी Vishwarang उठाता है।
हम्म, हम्म, जी जी। तो एक बड़ा रूपक इस बार Vishwarang 2022 का बन रहा है। हम चाहेंगे कि थोड़ी सी इनकी गतिविधियों के बारे में अवगत कराएं और जिससे ये मालूम हो सके कि जिस तरह की बात की है कि इसमें तमाम पीढ़ियां प्रतिनिधित्व अपना करती हुई दिखाई देंगी और तमाम किस्म के रंग जो दरअसल भारतीयता के रंग हैं।
जी जी
तो सर हम चाहेंगे कि इन गतिविधियों से आप अवगत कराएं।
जी ज़रूर। Vishwarang का प्रोग्राम बुकलेट ये अभी अभी आई है और सोमवार को इसका वितरण शुरू होगा।
जी। जी वाह। सर।
तो इस बुकलेट के में वो सारी बातें और प्रश्न आपके उत्तरित होते हैं।
जी।
Vishwarang इस बार 14 से 20 नवंबर के बीच में भोपाल में हो रहा है। आ, उसका एक हिस्सा तो कलाओं पर केंद्रित, जैसे मैंने कहा कि हम लोग कलाओं को साथ में लेके चलते हैं, तो एक हिस्सा तो कला उत्सव की तरह है, कला महोत्सव की तरह है, जिसमें विभिन्न कलात्मक विषयों पर बातचीत होगी और साथ में कौशिकी चक्रवर्ती से इसकी शुरुआत करेंगे और वो उन, उनका शास्त्रीय संगीत इसका प्रारंभिक उद्घोष होगा।
वाह। जी।
उसके बाद हम लोग रामायण मेले का भी आयोजन कर रहे हैं, तो श्री राम भारती कला केंद्र अपना रामायण प्रदर्शन करेंगे दिल्ली वाले।
दिल्ली। जी।
और फिर हम नाटक पर आएंगे और पूर्वा नरेश का नाटक बंदिशें, जो भारतीय परंपरा के बारे में और भारतीयता के बारे में बात करता है, वो किया जाएगा। एक नेशनल पेंटिंग कंपटीशन भी हुआ है जिसमें युवा साहित्यकार, युवा युवा पेंटर्स हिस्सा लेते हैं, लड़कियां भी हैं लड़के भी हैं, तो उनके ऊपर केंद्रित बातचीत भी इसमें की जाएगी।
हम्म हम्म हम्म। जी।
संगीत का धर्म है, संगतकारों को देखिए, बड़े संगीतज्ञों की बात होती है पर संगतकार भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, तो संगतकारों पर भी बातचीत उसमें हो रही है।
हम्म हम्म।
आगे बढ़ते हुए हम जब सत्रह तारीख को पहुंचते हैं तो वहाँ से कुशाभाऊ ठाकरे हॉल में प्रवेश करेंगे।
जी जी।
पहला कार्यक्रम जो है वो रविंद्र भवन भोपाल में होगा। कुशाभाऊ ठाकरे हॉल में एकदम पूरा इंद्रधनुष बदलता है और साहित्य की बात होती है, लोक कलाओं पर बात होगी, दिव्यांग विमर्श भी इस बार का एक नई चीज़ है।
हम्म हम्म, जी। बेशक। हम्म हम्म।
बच्चों का एक समानांतर festival कर रहे हैं जो बाल महोत्सव के रूप में होगा। आदिवासियों और देशज कलाओं पर भी एक अलग समानांतर festival हो रहा है।
हम्म हम्म।
तो अर्बन साहित्य जिसको कहते हैं, उसके साथ साथ देशज कलाएं, ट्राइबल कम्युनिटीज़ पर और बच्चों को भी शामिल करते हुए, और स्त्री विमर्श हमारा लगातार हिस्सा बना ही हुआ है, तो कविता पर काफ़ी केंद्रीकरण है।
जी।
आ, शाम के जो कार्यक्रम है वो युवाओं पर केंद्रित होंगे।
जी। जी जी जी।
आ, इसमें चूंकि संस्कृति के रंगों की बात खासतौर पर आती है और यदि 2019, 20 और 21 की आपकी गतिविधियां देखें तो इसमें जो हमारे कलाओं के जो रंग हैं, इसमें लोक कलाएं हैं, जनजातीय कलाएं हैं और हमारे संगीत की तमाम प्रवृत्तियां, ये सारी की सारी चीज़ें दरअसल Vishwarang की छतनार में आकर एक अलग खुशबू और महक से तारी दिखाई देती हैं।
जी। जी। जी।
तो थोड़ा सा बताइए सर कि ये इस तरह से जो शाम की जो रंगत है वो किस तरह से आपने संजोई है?
जी। आपने Vishwarang की विशेषताओं के बारे में कहा था, उनमें से कई में तो आपका भी योगदान रहा है उनको क्रिएट करने में।
जी। हाँ जी। सर थैंक यू.
तो मैं ये बताना चाहूँगा कि युवाओं पर केंद्रित नए काम Vishwarang करता है और शाम के तीनों दिन युवाओं पर केंद्रित गायन या वादन या बैंड्स की प्रस्तुति होगी।
जी। जी।
पपौन बैंड हमारे यहाँ बड़ा उभरा है, युवाओं के बीच में बहुत लोकप्रिय है। एक दिन मैथिली ठाकुर अपना लोक संगीत प्रस्तुत करेंगी। एक दिन हम अंतर्राष्ट्रीय मुशायरा कर रहे हैं, भोपाल में बड़ा लोकप्रिय है वो काम और लगभग आठ से दस देशों के कवि शायर उसमें शामिल होंगे।
जी। जी। जी।
इस बार हिंदी उर्दू दोनों का मुशायरा है और आखिरी दिन शिल्पा राव अपना गायन प्रस्तुत करेंगी।
बहुत
इसी के साथ साथ लोक रंग का भी रंग चलता है और भगौरिया नृत्य एक दिन है, एक दिन हमारे यहाँ गायन है।
जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी, तो बहुत सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं और दरअसल Vishwarang की तो जो तस्वीर है इसी तरह से इंद्रधनुष ही बनती है। आ, सर, बहुत सारे लोगों के मन में ये आता है कि आप तो चूँकि इस Vishwarang का चूँकि नाम जैसे ही हमारे भीतर कौंधता है तो सबसे पहले भारत की राजधानी के मैदान दिखाई देते हैं, लेकिन आपने भारत की राजधानी से हटकर, आपने बाकी राज्यों से हटकर इसको भोपाल में ही करना क्यों चाहा?
जी।
भोपाल क्यों चुना आपने?
देखिए, वैसे तो भोपाल भी एक किस्म की राजधानी है, सांस्कृतिक राजधानी है और कहा जाता है कि देश की सांस्कृतिक राजधानी भोपाल बन चुका है।
जी।
तो यदि हम संस्कृति कर्म के माध्यम से बदलाव की बात करें तो भोपाल उसके लिए ज़्यादा उपयुक्त जगह है।
हम्म हम्म हम्म।
दूसरा, भोपाल में पहले से ही ऐसे केंद्र हैं जो अंतर्राष्ट्रीय केंद्र हैं, जैसे भारत भवन है या मानव संग्रहालय है या जनजातीय कला केंद्र है।
जी। जी।
और तीसरी एक बड़ी बात यह है कि जैसे हम विकेंद्रीयता की बात करते हैं वो कला संस्कृति में भी आवश्यक है और मुझे लगता है कि दिल्ली से हटकर जो वैकल्पिक दृष्टियां हैं उनको शामिल करना, वो भोपाल से हम चीज़ों को देखें, हम लखनऊ से चीज़ों को देखें, हम बेंगलोर से चीज़ों को देखें, हम केरल से चीज़ों को देखें, हम नॉर्थ ईस्ट की दृष्टि से देश को देखें, तो ये सारी दृष्टियाँ वैकल्पिक दृष्टियाँ हैं और मुझे लगा कि हमको वहाँ से हटकर, और इसके बाद ये कोशिश ये भी है कि भोपाल के अलावा भी प्रदेश में अन्य जगहों को विकसित किया जाए और वहाँ से कला संस्कृति को देखने की कोशिश हो।
हम्म। जी। जी। जी बिल्कुल।
तो अलग जगह से जब तक हम नहीं देखेंगे तब तक हम दिशा बदल नहीं सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
इस तरह
आ, सर ये भोपाल में तो ज़ाहिर है कि क्योंकि भोपाल की वादियाँ इतनी खुशनुमा हैं और 2019 और 22 तेईस एक <laughs> जी, और यहाँ की अगर हमारी पुरानी Vishwarang की छवियों को हम देखते हैं तो इतने सारे बाहर के लोग भोपाल के इन मौसमों पर, भोपाल के इस पूरी सिम्फनी को देखकर अलग तरह से अट्रैक्ट होते हुए हमें दिखाई दिए।
ये आपने ठीक कहा, भोपाल बहुत सुंदर जगह भी है। जी जी
सर एक सवाल ये आता है, ये बहुत संकोच के साथ, लेकिन मुझे लगता है कि ज़रूर ये पूछा जाना चाहिए कि हमारे समय में हमेशा ही एक साहित्य और संस्कृति की हमारी खेमेबंदियाँ रही हैं, खानाबंदियाँ रही हैं, उसकी अपनी एक राजनीति भी हमें उसका भी अंडर करंट तो दिखाई देता है।
जी। जी।
जब Vishwarang को आपने किया तो एक अलग किस्म का लोकतंत्र आपने गढ़ा, तो ये सर्वसमावेशी मानसिकता जो Vishwarang के आसपास हमें ठहरी हुई नज़र आती है, इसको करना क्या आपके लिए बहुत मुश्किल रहा या कितना आसान रहा या कुछ द्वंद्व रहे?
जी।
कृपया ये खुलासा करिएगा।
हाँ, ये आपने कठिन सवाल पूछा और ये कुछ अंदर की बात है, लेकिन <laughs> वो ऐसी कोई अंदर की बात नहीं है, उसके बारे में बात की जा सकती है।
जी
असल में हम एक बहुत ही लोकप्रिय कोटेशन को बार बार याद करते हैं, जो प्रेमचंद की का कोटेशन है।
जी।
और प्रेमचंद ने कहा कि साहित्य राजनीति की मशाल है।
जी।
और जब जब वो ये कह रहे थे तो उनका मतलब ये नहीं, यही था कि साहित्य जो है किसी राजनीति के पीछे नहीं, भी राजनीति के आगे चलना चाहिए।
जी बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि आप केंद्र में हैं, आप दक्षिण में हैं, आप वाम में हैं, आप जिस भी खेमे को बिलोंग करते हैं, लेकिन भाषा तो आप हिंदी का ही प्रयोग कर रहे हैं और हिंदी एक ऐसा डोमेन है जो आप सबको बांधती है।
जी।
तो अगर उस दृष्टि से देखें तो जो भी लिख रहा है और जो भी काम कर रहा है वो एक तरह से भाषा की दृष्टि से एक ही है।
हम्म हम्म।
और ये आधार हमने उन्नीस में लिया था। मुश्किलें ज़रूर आई क्योंकि हमारे पारंपरिक समूहों को अपने तरह से सोचने की आदत है, लेकिन अब आते आते एक बड़े पैमाने पर ये मुश्किलें दूर हो चुकी हैं और बहुत सारे समूह शामिल हैं।
हम्म हम्म।
इस बार करीब करीब सौ संस्थाएं Vishwarang को सपोर्ट कर रही हैं और वैश्विक रूप से भी लगभग पचास देश हैं जहाँ की संस्थाएं इसे सपोर्ट कर रही हैं।
बहुत अच्छा। जी जी जी।
इसका मतलब ये हुआ विनय जी कि आप जो बात कह रहे हैं वो एक तरह से लोगों के मन में थी और अब बाहर निकल कर आई है।
हम्म।
और बहुत सारे दस संगोष्ठियाँ भोपाल में हुई, पुस्तक यात्राओं के दौरान चालीस संगोष्ठियाँ पूरे प्रदेश में, देश में हुई।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
अभी विश्व में इंग्लैंड में और अमेरिका में पैरेलल festival चल रहे हैं। तो मुझे लगता है कि जब सच बात है वो कभी न कभी सामने आ ही जाती है।
जी जी। जी जी।
और हम प्रेमचंद को फिर सलाम करेंगे कि उन्होंने बिल्कुल सही कहा था कि साहित्य को राजनीति की मशाल बनना चाहिए और उसके आगे आगे चलना चाहिए।
जी। जी। जी जी।
आ, बहुत अच्छा, लेकिन चुनौती सिर्फ इतनी भर नहीं है कि आप Vishwarang का एक, एक ऐसा समावेशी, अ, जो है स्वरूप गढ़ें, लेकिन चुनौती दूसरी है सर कि परिकल्पना करना, स्वप्न देखना तो आसान है, लेकिन इसे पूरी तरह से चरितार्थ करना, इसे जीवंत करना और जैसा सोचा वैसा ही पा जाना बहुत मुश्किल काम है। ये पूरी परिकल्पना, संयोजन और विस्तार को लेकर इसे, अ, आयोजित करने की अपनी चुनौतियां रही हैं। ये सारे रिसोर्सेज, जिसमें ह्यूमन रिसोर्सेज बहुत महत्वपूर्ण है, ये सारा आपने कैसे पाया और कैसे संभव किया?
जी। आ, ऐसा है कि मैं सबसे पहले तो टैगोर विश्वविद्यालय और अपने सारे विश्वविद्यालयों का आभार प्रकट करना चाहूँगा। विचार बनता है लेकिन बाद में उसे शेयर किया जाता है और जैसे कहते हैं कि शेयरिंग इज़ लीडरशिप, तो मैंने इस विचार को सबके साथ शेयर किया और ऐसा ऐसा माना गया कि असल में ये अगर इम्प्लीमेंट हो जाए, क्रियान्वित हो जाए, तो ये एक बड़ा इम्पैक्ट पैदा करेगा।
जी। जी। जी।
तो सी वी रमन विश्वविद्यालय, आइसेक विश्वविद्यालय, टैगोर विश्वविद्यालय, यहाँ पर पहले से ही कला साहित्य संस्कृति को लेकर संवेदना रही और आप जानते ही हैं कि हम विज्ञान तकनीक पे उतनी ही जोर देते हैं जितना कि साहित्य कला संस्कृति पर, और इसके आधार पर एक कोर ग्रुप बना और इन विश्वविद्यालयों के पास जो थोड़े बहुत प्रचार प्रसार के लिए फंड्स थे वो एक जगह इकट्ठे किए गए और वो रिसोर्स है जिसके आधार पर हम करते हैं।
जी। जी।
हम कोई सरकारी मदद नहीं लेते हैं और अपनी ऑटोनॉमी स्वायत्तता इस हिसाब से बनाए रखते हैं।
जी।
जहाँ तक कोर टीम का सवाल है ह्यूमन रिसोर्सेज का, उसमें आप जैसे बहुत सारे लोग और इस संस्था के अच्छे काम को लेकर एक बड़ी अच्छी टीम हमारे यहाँ बन गई है।
जी। जी।
मैं उनका भी आभार प्रकट करना चाहता हूँ।
जी। जी।
और धीरे धीरे वो टीम मंचती जा रही है और कार्यक्रम में के आयोजन में उसने काफ़ी महारत हासिल की है। तो हम आ, बहुत तैयार भी थे 19 तक आते आते जब हम इसको लॉन्च करते और अपने आंतरिक रिसोर्सेज से लॉन्च कर पाते। हालांकि ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि भोपाल की पूरी कम्युनिटी, भोपाल की सारी संस्थाएं इसमें खूब मदद करती हैं, विदेशी संस्थाएं भी बहुत सारी मदद करती हैं और वो कार्यक्रम आयोजन वगैरह में भाग लेती हैं।
जी। हम्म। जी।
बहुत सारी किताबों और आ, आ, मुझे लगता है कि विषयों पर आधारित किताबों का, का आ, निर्माण भी किया गया है जो हमारी उसमें जिसमें इसमें बहुत सारे लोग लगे हैं, लेखक कम्युनिटी पूरे देश की।
जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म।
अब देखिए कि कथा देश जो है वो तो 18 खंडों में बनाया गया, 600 लेखक उसमें हैं।
जी।
कथा मध्य प्रदेश में लगभग 220 लेखक हैं।
जी।
हाल में ही कथा भोपाल तैयार किया गया है, उसमें लगभग एक सौ एक सौ इकहत्तर लेखक हैं।
हम्म, हम्म। जी।
आ, फिर हमने देखा कि विज्ञान कथा कोश की भी ज़रूरत है, तो उसमें करीब 200 लेखक हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
अभी बाल गीत कोश बनाया गया है।
जी। जी, जी, जी।
तो वो सारे विषय जो आज के समाज को चिंतित करते हैं, आज के समय में प्रमुख विषय हैं, उनको भी शामिल किया गया है। तो एक और तो लेखक आर्टिस्ट कम्युनिटी है और दूसरी ओर ये रिसोर्स है जिनकी आपने बात की।
जी, जी। सर, सवाल तो बहुत सारे हैं आपसे करने के लिए और आपने इतनी सारी तिश्नगियाँ खोली हैं Vishwarang की, लेकिन वो तो तमाम उसका लुत्फ़ तभी होगा जब हम Vishwarang के आंगन में आएंगे, उनकी गतिविधियों से जुड़ेंगे। लेकिन चलते चलते एक सवाल ज़रूर मन में कौनता है कि Vishwarang 2022 आ, किस संदेश के साथ में जनता तक पहुंच रहा है और दरअसल उसकी मूल आत्मा क्या है?
ये बहुत दिलचस्प सवाल है आपने पूछा। देखिए, जिस तरह से हमारी पुरानी विचारधाराओं ने, जो असल में 19वीं शताब्दी की विचारधाराएं थीं,
जी।
जैसा कठोर और निर्दय समाज और दुनिया बनाई है, हाल में ही हमने बड़े युद्ध और विस्थापन देखे हैं। इसका जवाब विज्ञान से शायद ना निकल पाए, इसका जवाब कला और संस्कृति से ही निकलेगा, क्योंकि मनुष्य मन को जानने का जो मूल तरीका है वो तो कला ही है और और साहित्य ही है।
हम्म, जी। वाह।
तो हम कलात्मक संवेदना के साथ में, प्रेम और करुणा के साथ में दुनिया को देखना शुरू करें और एक नई दृष्टि पैदा करें कि हमारा, हमारी पृथ्वी, हमारी धरती इस इस तरह विकसित होगी जिसमें प्रेम होगा, करुणा होगी, समन्वय होगा, समरसता होगी और हम एक नई दुनिया की तरफ चलेंगे।
हम्म, जी। जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। और आपने जो कहा है वो दरअसल वो तो हमारी वैदिक दृष्टि भी रही है। हमारी ऋषि परंपरा कहती है कि सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। Vishwarang भी यही चाहता है, यही विश्व संदेश देना चाहता है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, धन्यवाद।
सर बहुत बहुत धन्यवाद।